हेलो, आपका स्वागत है फिर से एक नए वीडियो में। तो आज मॉडल सेट टू देखने वाले हैं social science के क्वेश्चन, और फर्स्ट सेट जो अपलोड कर दिया गया है और फोर्थ सेट भी जो है अपलोड कर दिया गया है और ये सेट टू होने वाला है। तो आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप लोग जो है इस वीडियो को देख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसी सबसे जो है पर्सन आता है कंपटीशन एग्जाम में भी, और बोर्ड एग्जाम के जो छात्र देने वाले हैं तो उनके लिए तो ये सबसे महत्वपूर्ण वीडियो है। अब जो है टाइम बहुत कम बचा है, तो चलिए फुल क्वेश्चन देखेंगे, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव सभी देख लेंगे, जिससे कि आप लोग को आइडिया मिल जाए जो किस टाइप के पर्सन पूछे जाते हैं, और हो सकता है इसमें से भी जो है पर्सन आएंगे। ठीक है, तो अब जो है बोर्ड एग्जाम बहुत ही आसान कर दिया गया है, जितना क्वेश्चन बनाना है उसके दुगुना पर्सन दिए जाएंगे। तो आप लोग आराम से अगर अच्छे से पढ़ करके जाएंगे तो आराम से सभी क्वेश्चन को सॉल्व करके आएंगे। तो जो है आप सभी अगर सेट वन नहीं देखे हैं तो उसको जा कर के देख लीजिएगा चैनल पे विजिट करके, और साइंस का भी जो है सभी सेट चार सेट जो है अपलोड कर दिया गया है। तो चलिए आइए बिना समय व्यर्थ किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए सेट टू का जो है फर्स्ट नंबर क्वेश्चन देख सकते हैं आप सभी। यहाँ पर जो है हिंद चीन में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो चीन इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वियना कांग्रेस कब हुआ था, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, टू का जो है ए राइट आंसर हो जाएगा, 1815 ईस्वी में। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। भारत में गदर पार्टी की स्थापना किसने की थी, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो तीसरा का जो है राइट सी हो जाएगा। ठीक है, लाला हरदयाल। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। तो देखिए अगर जितना क्वेश्चन करा रहे हैं अगर उतना क्वेश्चन देख करके आप लोग जाएंगे तो आशा है कि आप लोग फोर्टी के फोर्टी क्वेश्चन करके आएंगे। ठीक है, तो चलिए फोर नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। द्वितीय महायुद्ध के बाद यूरोप में किस संस्था का उदय आर्थिक दुर दुष्प्रभावों के जो है समाप्त करने के लिए हुआ, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो फोर का जो है राइट आंसर डी हो जाएगा। ठीक है, यूरोपीय संघ। उसके बाद चलिए नरोत्तम सिहानुक किस देश के शासक थे, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो फाइव का जो है राइट आंसर आपके लिए हो जाएगा कंबोडिया। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट, उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वाष्पचालित इंजन का आविष्कार किसने किया, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो सिक्स नंबर का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, जेम्स वाट ने। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पर जो है Tata iron and steel company के संस्थापक कब हुई थे, यानी कि जो है इसका स्थापना कब हुआ था, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो सेवन का जो है राइट आंसर बी हो जाएगा, 1907 में हुआ था।
और जो है बहुत ही मज़ेदार पर्सन है, आप लोग पढ़ेंगे तो मज़ा आएगा, ऐसा पर्सन है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर जो गोलघर कहाँ स्थित है आप लोग बताइएगा कमेंट करके, जो कहाँ स्थित है, आप सभी को अगर पता है तो, ठीक है। चलिए इस ये सवाल आप लोगों पे छोड़ते हैं, ऐसा नहीं है जो आप लोग को पता नहीं होगा जो गोलघर कहाँ स्थित है, ठीक है। चलिए इसमें हिंट भी दे दिए हैं हम इशारों इशारों में, तो आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा जिससे कि हमें भी पता चले जो आप लोग कितना लोग जो है जानते हैं और कितना लोग जो है एक्टिव हैं। तो चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, किस अमेरिकी राष्ट्रपति ने न्यू डील लागू की? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो बी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, एफ डी रूजवेल्ट, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, नेपोलियन संहिता किस वर्ष लागू हुई? तो यहाँ पर जो किस वर्ष लागू की गई थी, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो आपका जो है राइट आंसर 1804 राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, और ये सब पर्सन से याद रखने से जो आपको कंपटीशन के एग्जाम में भी आपको आराम मिलेगा, क्योंकि जो है इसी से रिलेटेड यही सब क्वेश्चन जो है घूमते रहता है ज़्यादातर, ठीक है। तो इसको भी ध्यान में रखते हुए याद रखना ही रखना है आपको, ओके। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, फ्रैंकफर्ट की संधि कब हुई थी? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इलेवन का जो है राइट आंसर डी हो जाएगा, 1871 में, ठीक है। उसके बाद कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ट्वेल्व का जो है राइट आंसर हो जाएगा ए, ठीक है, जर्मनी में, ओके। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में निम्न में से कौन अस्तित्व में आया? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है निम्न में से कौन अस्तित्व में आया? तो यहाँ पर जो है डब्ल्यू टी ओ जो है अस्तित्व में आया था। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, इन आर्थिक क्रियाओं में कौन प्राथमिक क्षेत्र से संबंधित नहीं है? देखिए यहाँ पर पूछा गया संबंधित नहीं है, और पिछले दो सेट में जो है पूछा गया था संबंधित है। तो प्राथमिक क्षेत्र से एक दो क्वेश्चन निश्चित रूप से आएगा, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दोनों में से आ सकता है, लेकिन आएगा ही आएगा, ये हंड्रेड परसेंट ये हमारा गारंटी है, ठीक है। तो आप लोग जो है जब बना के आएंगे तो हमें कमेंट कीजिएगा जो आया या नहीं, ओके। तो चलिए यहाँ पर जो है चौदह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा चौदह का? तो इसका बी जो है राइट आंसर हो जाएगा, बैंकिंग, ओके। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, जमशेदपुर, दुर्गापुर, भिलाई और जो है सलेम किस उद्योग के केंद्र हैं? तो जमशेदपुर और दुर्गापुर, भिलाई ये सब जो है किस उद्योग के केंद्र हैं? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, आयरन और स्टील। उसके बाद प्रति व्यक्ति आय का आशय है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सोलह का जो है राइट आंसर सी हो जाएगा, राष्ट्रीय आय, ओके।
उसके बाद चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ? तो राष्ट्रीय विकास परिषद का गठन कब हुआ था? तो इसका जो है सही उत्तर हो जाएगा आपका सी, उन्नीस सौ बावन। उसके बाद बांग्लादेश की मुद्रा है, तो देखिए मुद्रा से रिलेटेड भी अगर आप कंपटीशन में जाते हैं तो भी आएगा और इसमें भी हो सकता है आए, या रेलवे के एग्जाम या किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन करेंगे तो आगे देखने को मिलेगा। तो इससे रिलेटेड हमेशा सभी एग्जाम में एक ना एक क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। तो चलिए इसका राइट आंसर देख लेते हैं। डी इसका जो है राइट आंसर हो जाएगा टाका, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, राष्ट्रीय आय का अर्थ है, तो राष्ट्रीय आय का क्या अर्थ है? तो राष्ट्रीय आय का इसका क्या अर्थ है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका उन्नीस का डी जो है राइट आंसर हो जाएगा, उत्पादन के साधनों की आय, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून कब लागू हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ट्वेंटी का राइट आंसर बी हो जाएगा, उन्नीस सौ छियासी में जो है लागू हुआ था। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, भूमि विकास बैंक द्वारा किस प्रकार का ऋण प्रदान किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा दीर्घकालीन ऋण, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट ट्वेंटी टू नंबर, भारत में किस प्रकार की आर्थिक प्रणाली पाई जाती है? तो भारत में जो है हमारे भारत में किस प्रकार की आर्थिक प्रणाली पाई जाती है? तो इसका जो है बाईस का सी जो है राइट आंसर हो जाएगा, मिश्रित अर्थव्यवस्था हमारे भारत में है, ओके। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, नागार्जुन सागर परियोजना संबंधित है। तो नागार्जुन परियोजना जो है संबंधित है, किससे संबंधित है? तो तेईस का जो है राइट आंसर डी हो जाएगा, कृष्णा से, ओके। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, 26 दिसंबर 2004 को विश्व का कौन सा भाग सुनामी में, सुनामी से जो है प्रभावित हुआ था? तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 24 का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, ठीक है। बंगाल की खाड़ी जो है सुनामी से प्रभावित हुआ था। उसके बाद चलिए पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन देख लेंगे। सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने पर मुख्य कारण क्या है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 25 का ए जो है राइट आंसर हो जाएगा, केबल का टूट जाना, ठीक है। बाढ़ क्षति पहुंचाती है, तो बाढ़ क्षति किसको पहुंचाती है? तो यहाँ पर देखिए फसलों, पशुओं और जो है उपभोक्ताओं, ये क्वेश्चन का आराम से आप लोग जवाब दे सकते हैं, इसमें कोई ज़्यादा दिमाग का झेलमेल नहीं है, ठीक है। कंफ्यूजन भी इसमें नहीं है, आराम से आप लोग जो है 26 नंबर क्वेश्चन के जवाब दे सकते हैं। तो चलिए हम बता देते हैं, उपयुक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ओके, सभी प्रभावित होते हैं। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
स्वर्णिम चतुर्भुज संबंधित है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ट्वेंटी सेवन का जो है राइट आंसर बी हो जाएगा, सड़क मार्ग से। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, बाढ़ के समय लोगों को जाना चाहिए। तो बाढ़ के समय जो है कहाँ लोगों को जाना चाहिए? तो ये आप लोग भी पढ़े होंगे बुक, तो आपको याद होगा आराम से। नहीं है तो चलिए हम तो हैं ही बताने के लिए, तो आप लोग को बता देते हैं। सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऊंची भूमि पर, ठीक है, ऊंचे जगह पर जाना चाहिए जहाँ ऊंचाई हो, जहाँ पर गिरने की संभावना नहीं हो, ऐसा कुछ प्रतीत नहीं हो, वहाँ टूट कर के गिरने की भी कोई संभावना नहीं हो, वैसे जगह पे जाना चाहिए। उसके बाद चलिए निम्न में से कौन क्षेत्रीय राजनीतिक दल है? तो यहाँ पर जो है क्षेत्रीय राजनीतिक दल है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो ट्वेंटी नाइन का सी जो है राइट आंसर हो जाएगा, जनता दल यूनाइटेड। उसके बाद चलिए नेक्स्ट तीसवां नंबर क्वेश्चन देखेंगे, पंचायत के चुनाव कौन करवाता है? तो पंचायत के जो है चुनाव कौन करवाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, ठीक है, राज्य चुनाव आयोग। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में पंचायती राज्य की शुरुआत हुई? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो डी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, राजस्थान में शुरू हुआ था। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। वर्ष 1975 भारतीय राजनीतिक में किस लिए जो है जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? थर्टी टू का सी जो है राइट आंसर हो जाएगा। देश में अतिरिक्त आपातकाल लागू हुआ था, ठीक है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं तारी विद्रोह आंदोलन किस प्रांत से शुरू हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? प्रांत से शुरू हुआ था, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा तैंतीस का सी जो है राइट आंसर हो जाएगा, आंध्र प्रदेश, ठीक है, आंध्र प्रदेश से शुरू हुआ था। उसके बाद चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। तो यहाँ पर जो है धर्म को जो है समुदाय का मुख्य आधार कौन मानता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो चौंतीस का राइट आंसर ए हो जाएगा, सांप्रदायिकता। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। थर्टी फाइव नंबर, सत्ता में साझेदारी सही है क्योंकि, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, विभिन्न समुदायों के बीच टकराव कम करती है। ओके, तो चलिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। यहाँ पर जो है नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन का जो है मुख्य उद्देश्य क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा थर्टी सिक्स का जो है राइट आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, लोकतंत्र की स्थापना करना। तो देखिए, पढ़ाई से बढ़कर आजकल कुछ नहीं है। आज के डेट में अगर पढ़ते हैं तो आप ढंग से तीन चार साल लगे हुए रहेंगे और पढ़ते रहेंगे तो कहीं ना कहीं नौकरी आराम से मिल जाएगा। ठीक है, कोई क्षेत्र है, एम टी एस हो गया, एस एस सी हो गया, दिल्ली हो गया, कहीं ना कहीं इंडिया, ऑल इंडिया में जॉब मिल जाएगा। तो कोशिश कीजिएगा अगर पढ़ाई कर रहे हैं तो कंटिन्यू पढ़ाई को रखने का। ठीक है, कुछ पैसों के लिए आदमी कुछ दिन स्टॉप कर देते हैं और उसमें जो है ख़राब हो जाता है पढ़ाई। अगर पढ़ाई रेगुलर बेसिस पे अगर करते रहेंगे टेंथ के अलावे कंटिन्यू मैथ बनाते रहिए, ये जी के जी एस पढ़ते रहिए और रीजनिंग भी पढ़ लीजिए, क्लास कर लीजिए अगर कहीं नहीं आता है तो। रीजनिंग ऐसा कुछ टफ रहता नहीं है, आप लोग आराम से बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं रहता। और बात रहा इंग्लिश का, तो इंग्लिश का ग्रामर स्टडी अच्छे से कर लीजिए तो आप लोग एग्जाम को आराम से क्वालिफाई कर जाएंगे किसी भी एग्जाम को। ठीक है, तो किसी चीज़ से, कोई भी सब्जेक्ट से कभी डरना नहीं चाहिए, इस चीज़ को जो है ध्यान में रखिएगा आप सभी। तो चलिए थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन देखेंगे, भारत के इन राज्यों में कौन से कोयले का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो थर्टी सेवन का जो है राइट आंसर सी हो जाएगा, उड़ीसा। ओके, उसके बाद सौर ऊर्जा के उत्पादन के लिए सर्वाधिक उपयुक्त राज्य है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी इसका भी जो है राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान, यानी कि राजस्थान राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट उनचालीस नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो बिहार की जो हमारे बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना कौन सी है? तो इसका जो है सही उत्तर आपका हो जाएगा कोसी नदी घाटी परियोजना, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, सुंदरबन टाइगर रिजर्व कहाँ है? तो ये कहाँ पर है जानते हैं तो अच्छी बात है, नहीं जानते हैं तो पश्चिम बंगाल में जो है सुंदरबन टाइगर रिजर्व है। ठीक है, उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन, भारत में सबसे लंबा बांध कौन है? तो देखिए भारत में सबसे लंबा बांध कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, हीराकुंड बांध जो है भारत में सबसे लंबा बांध है। उसके बाद चलिए, कौन प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है? तो यहाँ पर देखिए नहीं पूछा गया है कौन प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, विद्युत जो है प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। ठीक है, कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस तो है ही, लेकिन विद्युत नहीं है। ओके, तो चलिए पूर्व मध्य रेलवे का मुख्यालय कहाँ है? तो ये क्वेश्चन आप लोग आराम से जानते होंगे, अपना बिहार से जुड़ा हुआ है तो ये क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए बता देते हैं, अगर नहीं जानते होंगे तो आज जान लीजिएगा, ठीक है। तो इसका 43 का राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, हाजिरपुर। ओके, चावल है तो चावल कौन सा फसल है? खरीफ फसल, रबी फसल, जैद फसल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा खरीफ फसल है चावल, ठीक है। खरीफ फसल क्या है? चावल है। कभी पूछ लिया जाएगा चावल कौन सा फसल है, यहाँ पर पूछा गया खरीफ फसल, और खरीफ फसल कौन सा है तो उसमें ऑप्शन दे दिया जाएगा, धान गेहूँ मक्का जो भी है दे दिया जाएगा और उसमें से पूछ लिया जाएगा। तो इस टाइप के भी पर्सन बनते हैं। ओके, इनमें से कौन निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है? तो देखिए यहाँ पर जो है निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है, तो 45 का जो सी सेल जो है निजी क्षेत्र की कंपनी नहीं है। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं कौन खनिज कोडरमा से संबंधित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 46 का जो है बी राइट आंसर हो जाएगा अबरक। उसके बाद ऑपरेशन फ्लड का दूसरा नाम क्या है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो 47 का राइट आंसर सी हो जाएगा श्वेत क्रांति। ओके, श्वेत क्रांति नहीं है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, लीची के उत्पादन के लिए सब उत्पादन के लिए बिहार के कौन से दो जिले प्रसिद्ध हैं? तो अपना बिहार के कौन से जिला प्रसिद्ध है तो आप लोग जानते भी होंगे, केला के लिए तो हाजीपुर है, और ये जो है लीची के लिए कौन सा है, तो आप लोग आराम से इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं, हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट सही, ठीक है। तो चलिए हम बता देते हैं 48 का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, मुजफ्फरपुर और वैशाली जो है लीची के लिए प्रसिद्ध है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, आय तथा उपभोक्ता का अंतर, तो इसका जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, ठीक है, बचत कहलाता है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, इनमें से कौन व्यापारिक बैंक की जमा का प्रकार नहीं है, तो जमा का प्रकार नहीं है तो 50 का राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा अधिवर्कस, अधिवर्कस राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट 51 नंबर क्वेश्चन देख लेंगे, पूंजी बाजार में किस प्रकार के ऋणों का जो है लेन देन होता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 51 का बी जो है राइट आंसर हो जाएगा दीर्घकाल। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे, 52 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, किसने कहा ग्राहक हमारी दुमान से आने वाले सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है, वह हम पर निर्भर नहीं, हम उन पर निर्भर हैं। ठीक है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 52 का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, महात्मा गांधी जी ने। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, इनमें से कौन गैर आर्थिक आधारभूत संरचना का घटक है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? 53 का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, ठीक है, शिक्षा। उसके बाद चलिए 54 नंबर क्वेश्चन, इनमें से कौन ऊर्जा का गैर पारंपरिक स्रोत है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 54 का जो है ये राइट आंसर हो जाएगा, ज्वारीय ऊर्जा। ठीक है, तो चलिए 55 नंबर क्वेश्चन देखने से पहले कुछ जानकारी आपको दे देते हैं। अभी जो है इंटर का एग्जाम चल रहा है, ठीक है, अभी इंटर का जो है एग्जाम चल रहा है, तो अभी जो है एक छात्र को तबीयत खराब है, लेकिन फिर भी जो है एग्ज़ाम देने जाते हैं, तो उनको मैं जो है इंजेक्शन देता हूँ। उनका तबीयत ख़राब है और इंजेक्शन लेते हैं सुबह शाम, यानी कि फीवर आ गया है। तो देखिए आप लोग टाइम से जो है खाना खाइए और मस्त रहिए, पढ़िए लिखिए, ठीक है, अनटाइमली नहीं होइए और एग्ज़ाम सेंटर पर टाइमिंग से पहले पहुंचने का प्रयास कीजिएगा। काफ़ी छात्र जो है लेट पहुंचे हैं, तो इस बार काफ़ी छात्र का छूट भी गया है, लेकिन आप लोग कोशिश कीजिएगा, बोर्ड एग्ज़ाम है तो एक आध घंटा पहले पहुंच के वहां पर रुक जाइए, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि जाम वगैरह रास्ते में लगता है, तो इसलिए जो कोशिश करेंगे जो एक घंटे पहले पहुंचने का और अच्छे से एग्ज़ाम देने का, ठीक है। तो इस चीज़ को जो है आप लोग ध्यान में रखिएगा थोड़ा। उसके बाद चलिए यहाँ पर 55 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। गोंडवाना समूह के कोयले का निर्माण कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा 55 का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, ठीक है, 20 लाख वर्ष पूर्व। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट, तो चलिए 56 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। निम्न में से खरीफ फसल कौन है? तो यहाँ पर जो है फिर से पूछा गया है खरीफ फसल कौन है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी जो है राइट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, ठीक है, मक्का, कपास, चावल। उसके बाद चलिए निम्न में से कौन सा रेशमदार फसल नहीं है? तो यहाँ पर जो है रेशमदार फसल नहीं है, तो 57 में पूछा गया है रेशमदार फसल नहीं है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा गन्ना रेशमदार फसल नहीं है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कांडला विशेष आर्थिक क्षेत्र कहाँ है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 58 का जो है राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, गुजरात। ओके, गुटेनबर्ग का जन्म हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 59 का जो है राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, जर्मनी में। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट, इंग्लैंड में मुद्रा कर, मुद्रण कला की शुरुआत किसने की? तो यहाँ पर जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 60 का जो है राइट आंसर बी हो जाएगा, ठीक है, कैक्सटन। ओके, उसके बाद चलिए नेक्स्ट, 1917 की पहली रूसी क्रांति किस नाम से जानी जाती है? तो 61 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ए, फरवरी क्रांति के नाम से जो है जानी जाती है। लाल सेना का गठन किसने किया था? तो लाल सेना का गठन जो है किसने किया था? तो सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, फर्स्ट की राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट 63 नंबर देखेंगे, ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कब हुई थी? तो 63 का राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, 1906 में। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है एग्जाम में, तो आप लोग ध्यान रखिएगा, ठीक है। तख्त श्री हरमंदर जी साहब कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो 64 का जो है राइट आंसर ए हो जाएगा, पटना में। ओके, सिपाही विद्रोह कब हुआ था? तो सिपाही विद्रोह जो है कब हुआ था? तो इसका बी राइट आंसर हो जाएगा अठारह में। उसके बाद चलिए नेक्स्ट, श्वेत क्रांति का संबंध अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र से है? तो देखिए श्वेत क्रांति का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा ए, प्राथमिक क्षेत्र से है। उसके बाद चलिए यहाँ पर जो अपना बिहार से पूछा गया है एक क्वेश्चन, तो ये क्वेश्चन आप लोग याद रखिएगा, इससे भी रिलेटेड कभी जो है महिला दिवस पूछ लिया जाएगा, 8 मार्च को मनाया जाता है, और भी ये सब क्वेश्चन जो है ज़्यादातर घूमते रहता है, कंपटीशन एग्जाम हो या कहीं भी ये सब पर्सन घूमते रहता है। तो चलिए बिहार दिवस कब मनाया जाता है तो आप लोग जानते भी होंगे, नहीं जानते हैं तो आज जान लीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको 22 मार्च को बिहार दिवस मनाया जाता है। चलिए उसके बाद देख लेते हैं सबसे बड़े पशु मेला का आयोजन किस किया जाता है? तो आप लोग को पता भी होगा कहाँ किया जाता है, तो 68 का राइट आंसर सोनपुर हो जाएगा, यहाँ किया जाता है सोनपुर में, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं, तो 69 नंबर देख लेते हैं, सासाराम में किस ऐतिहासिक शासक का मकबरा स्थित है स्थित है? तो यहाँ राइट आंसर इसका हो जाएगा 69 का सी राइट आंसर हो जाएगा, शेरशाह सूरी, ठीक है। फ्लाइंग शटल मशीन का जो आविष्कार किसने किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सत्तर का जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, ठीक है, जॉन के। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। दुर्गापुर स्टील प्लांट किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी जो है इसका राइट राइट आंसर हो जाएगा, पश्चिम बंगाल में जो है ये स्थित है। सोडा युद्ध कब हुआ था? सॉरी, सेडा युद्ध कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सेवेंटी टू का जो है राइट आंसर बी हो जाएगा, 1870 में। उसके बाद चलिए हिंगेल कौन थे? हिंगेल कौन था? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सेवेंटी थ्री का सी जो है राइट आंसर हो जाएगा, दार्शनिक थे। उसके बाद चलिए नेक्स्ट सेवेंटी फोर नंबर देख लेते हैं। मार्च 1946 में फ्रांस एवं जो है वियतनाम के बीच होने वाले समझौते किस नाम से जाने जाता है? तो किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सेवेंटी फोर का ए, ठीक है, जनेवा समझौता के नाम से जाना जाता है। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। बंगाल विभाजन कब निरस्त किया गया? तो बंगाल का जो है विभाजन कब निरस्त किया गया था? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा 1911, ठीक है, 1911 राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए 76 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। किस भूकंपीय तरंग की गहनता सबसे कम होती है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, एल तरंग। ओके, तो चलिए सेवेंटी सेवन नंबर देख लेते हैं। कुल जल का कितना प्रतिशत भाग महासागरों में है? तो आप सभी जानते भी होंगे, नहीं जानते तो देख लीजिए, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा नाइन्टी सेवन प्रतिशत। ओके, उसके बाद चलिए बिहार की किस नदी पर नदी घाटी परियोजना नहीं है? किस नदी पर नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवेंटी एट का जो है डी राइट आंसर हो जाएगा, पुनपुन पर नहीं है। उसका गेहूं फसल है, तो गेहूं फसल कौन सा फसल है? तो रबी फसल है, गेहूं जो है रबी फसल है, ठीक है। उसके बाद चलिए ऑब्जेक्टिव का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं बलवंत राय मेहता समिति का संबंध इनमें से किससे है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पंचायती राज व्यवस्था से जो है इनका संबंध है। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख सकते हैं हिस्ट्री का क्वेश्चन दिया गया है, तो चलिए इसका भी देख लीजिए, जैसे कि एक आइडिया आपको मिल जाए। तो यहाँ पर देख सकते हैं राष्ट्रवाद को परिभाषित कीजिए, तो यहाँ पर जो है राष्ट्रीयवाद को जो है परिभाषित करना है। उसके बाद क्रांति से पूर्व रूसी किसानों की स्थिति कैसी थी, उसका दांडी यात्रा का क्या उद्देश्य था, गुटेनबर्ग के मुद्रा यंत्र का विकास कैसे किया? उसके बाद जो है भूमंडलीकरण के परिभाषा कर, करें, यानी कि भूमंडलीकरण का जो है परिभाषा देना है। All India trade you, union Congress की स्थापना क्यों हुई? ठीक है, तो देखिए जब आप देख सकते हैं यहाँ पर जो है ये प्रश्न पूछा गया राष्ट्रवाद को परिभाषित करें, तो जहाँ पर राष्ट्रवाद से रिलेटेड जो है टॉपिक मिले वहाँ पर दस जितना लाइन है मतलब पढ़ लीजिए अच्छे तरीके से, वहाँ पर पढ़ लीजिए। जब परिभाषित करेंगे तो आप जो है अच्छे तरीके से लिख पाएंगे, ठीक है, अपने भाषा में लिख पाएंगे। तो जैसे सपोज that इसका आंसर देख लीजिए, बता देते हैं आप सभी को, जिससे कि आप लोग को हेल्प मिल जाए थोड़ा सॉल्व करने में। ओके, तो इसका जो है आंसर हो जाएगा राष्ट्रवाद आधुनिक विश्व की राजनीतिक जागृति का परिफल है। यह एक ऐसी भावना है जो किसी भौगोलिक, संस्कृति या सामाजिक परिवेश में रहने वाले लोगों के एकता की वाहक बनती है। तो इसका राइट आंसर यही होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है क्रांति से रिलेटेड पूछा गया, तो आप लोग इसका आंसर दे दीजिएगा, ठीक है। और उसके बाद चलिए यहाँ पर तीसरा नंबर, दांडी यात्रा का क्या उद्देश्य था? तो इसका उद्देश्य को अगर परिभाषित किया जाए तो इस तरह से आप लोग लिख सकते हैं, सुन लीजिए, अगर लिखना चाहते होंगे तो लिख लीजिएगा, ठीक है। तीसरा नंबर का, गांधी जी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत दांडी यात्रा से की। दांडी यात्रा का उद्देश्य समुद्र के पानी से नमक बनाकर कानून का उल्लंघन करना था। पूरे देश में नमक कानून का उल्लंघन किया गया। तो इसका सही जो है उद्देश्य सटीक आंसर हो जाएगा, ठीक है। गुटेनबर्ग का भी जो है आप लोग देख लीजिएगा। उसके बाद चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं, भूमंडलीकरण को परिभाषित करें। तो इसको आराम से लिख सकते हैं, जैसे भूमंडलीकरण दे करके डैश दे दीजिएगा। और कभी भी लिखिए तो पैराग्राफ वाइज लिखिएगा, हम बार बार सभी सेट में इसलिए जिक्र कर दे रहे हैं, जो पैराग्राफ वाइज और point by A B C या इस तरह से जो है लिखेंगे तो ज़्यादा नंबर मिलेंगे, यानी कि जितना मार्क्स रहेगा फुल मार्क्स मिलने का चांस रहता है। तो चलिए फाइव नंबर का देख लीजिए आंसर इसका क्या होगा, भूमंडलीकरण जीवन के सभी क्षेत्रों का एक अंतर्राष्ट्रीय स्वरूप जिसने दुनिया के सभी भागों को आपस में जोड़ दिया है, संपूर्ण विश्व का एक बड़े गांव के रूप में परिवर्तित हो गया है, ठीक है। तो इसका बस इतना लिख देंगे तो काफ़ी है। उसके बाद चलिए यहाँ पर जो है all India trade you union Congress की स्थापना कैसे हुई, तो इसका भी जो है थोड़ा दो चार शब्दों में जो है आप लोग को बता देते हैं, जैसे कि आप लोग आराम से लिख सकें। तो चलिए इसका आंसर देख लीजिए।
काल कारखानों में काम कर रहे मजदूर के साथ उद्योगपतियों द्वारा शोषण किया जाता था। इन मजदूरों के साथ हो रहे शोषण को रोकने तथा मजदूरों के मांगों को मानवाने के लिए All India Trade Union Congress की स्थापना की गई थी। तो इसका सटीक उत्तर यही हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है सात से आठ क्वेश्चन दिए गए हैं, यानी कि दो क्वेश्चन दिए गए हैं, इनमें से किसी एक को आपको बनाना है। तो उपनिवेशवाद से आप क्या समझते हैं, किस प्रकार औद्योगिकरण ने जो है उपनिवेशवाद को जन्म दिया, उसके बाद रूसी क्रांति के कारणों की विवेचना कीजिए। तो इसको भी जो है आप लोग देख लीजिएगा और पॉइंट वाइज जरूर लिखिएगा। ठीक है, रूसी क्रांति में देखा जाए तो पॉइंट जैसे फर्स्ट नंबर का पॉइंट दे करके जार की निरंकुशता एवं जो है आयोग शासन लिख सकते हैं। बी में अगर दें तो कृषकों की दयनीय स्थिति लिख सकते हैं। सी में अगर देखा जाए तो औद्योगिकरण की समस्या, और डी में देखा जाए डी में तो रूसीकरण की नीति। इस तरह से पॉइंट मेंशन करके उसके बाद दो चार शब्द में उसको दो चार लाइन में जो है लिख देना है, तो जिससे कि आपको फुल मार्क्स मिल सके। और एक और पॉइंट इसमें ऐड कर सकते हैं, जापान से जो है प्रजा तथा 2005 में की क्रांति को भी जो है इसमें ऐड कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो पॉलिटिकल साइंस से दिया गया है, राजनीतिक विज्ञान से नौ से बारह, इसमें से जो है दो क्वेश्चन बनाने हैं जो कि दो मार्क्स के होंगे। दो क्वेश्चन बनाएंगे तो चार अंक आपको मिलेंगे। तो क्वेश्चन क्या है देख लीजिए, बिहार में छात्र आंदोलन के प्रमुख कारण क्या थे, उसके बाद सांप्रदायिकता और धर्मनिरपेक्षता में क्या अंतर है, ग्राम पंचायत के दो कार्य बताएं, और सत्ता के साझेदारी से आप क्या समझते हैं। तो इसमें से जो है आप लोग आराम से लिख सकते हैं और कोई भी क्वेश्चन छोड़ के कभी मत आइएगा, नहीं तो जो है जीरो मार्क्स मिलेगा। अगर कुछ लिख के आएंगे तो उसमें जो है कुछ ना कुछ मार्क्स मिलेगा ही मिलेगा। ठीक है, तो जैसे स, इसका जैसे एक हिंट हम दे देते हैं, सांप्रदायिकता और धर्मनिरपेक्षता में क्या अंतर है। तो धर्म सांप्रदायिकता हम जब हम यह कह सकते हैं कि हम धर्म की समुदाय या निर्माण करती है तो सांप्रदायिकता राजनीतिक का जन्म देता है। उसके बाद धर्मनिरपेक्षता में वैसे राज्य, समाज या व्यक्ति जो किसी भी धर्म विशेष को प्राथमिकता ना दे करके सभी धर्मों को समान आदर देता है हो, उसे धर्मनिरपेक्षता कहते हैं। तो सॉल्व हो जाएगा क्वेश्चन। और जो है ग्राम पंचायत के दो कार्य, तो इसको आराम से आप लोग लिख सकते हैं। पॉइंट नंबर ए दे देंगे और उसके बाद लिख देंगे पंचायत क्षेत्र के विकास के लिए वार्षिक योजना तथा वार्षिक बजट तैयार करना और पॉइंट बी दे करके लिख देंगे। प्राकृतिक विपदा में सहायता करने का कार्य। तो आराम से ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर जो है दो क्वेश्चन दिए गए हैं, जिसका एक का चार मिलेगा तो एक इसमें से बनाना है, दो में से कोई एक। तो यहाँ पर देख लीजिए गठबंधन की राजनीतिक कैसे लोकतंत्र को प्रभावित करती है। और दूसरा क्वेश्चन है भारत में समाज, भारत में जो है जातिवाद पनपने के किन्हीं चार कारणों का वर्णन करें। तो ये आप लोग जो है स्टडी करके जाइएगा और लिख दीजिएगा तो ज़्यादा आपके लिए बेटर होगा, ठीक है। और जो है लघु उत्तरीय प्रश्न देख लीजिए, अर्थव्यवस्था से को परिभाषित करें तो इससे भी जो है एक नया क्वेश्चन बनेगा ही। मुद्रा प्रणाली क्या है तो इससे भी क्वेश्चन आपको बनेगा ही। उदारीकरण को परिभाषित करें, उसके बाद जो है बाह्य स्रोती को जो है परिभाषित करें। तो इस सबको जो है आप लोग पॉइंट को ज़रूर स्टडी करके जाइएगा, ठीक है। पढ़ करके जाइएगा घर से तो आराम से लिख पाएंगे। यहाँ पर देख लीजिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो कि सहकारिता के महत्वपूर्ण तत्व क्या है, राज्य के विकास के इनमें भूमिका का वर्णन करें। उसके बाद आर्थिक विकास क्या है, आर्थिक विकास तथा आर्थिक वृद्धि में अंतर बतावें। तो इस तरह के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है और लिख करके आना है, कोई भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं आना है, ये दिमाग में बैठा लीजिए आप सभी। उसके बाद चलिए देख लीजिए यहाँ पर जो है भूगोल ज्योग्राफी के क्वेश्चन, बिहार की प्रमुख नदियाँ, नदी घाटी परियोजना के नाम लिखें। तो यहाँ पर जो है बिहार के प्रमुख नदी घाटी परियोजना के नाम लिखना है। तो यहाँ पर जैसे तीन हम बता देते हैं, आप लोग लिख सकते हैं और याद भी रख सकते हैं। सोन नदी घाटी परियोजना, उसके बाद गंडक नदी घाटी परियोजना, कोसी नदी घाटी परियोजना। तो ये तीन पॉइंट क्वेश्चन सॉल्व, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर भारतीय कृषि की निम्न उत्पादकता के दो कारण बताएं। तो यहाँ पर जो है दो कारण आपको लिख देना है। तो ये क्वेश्चन का देखा जाए तो आराम से लिख सकते हैं। पॉइंट ये दे करके बहुत क्षेत्रों में अभी भी कृषि के परंपरागत तरीकों बैल, हल, कुदाल का प्रयोग होना होना। उसके बाद दूसरा लिख सकते हैं कृषि के अधिकांश भाग का वर्षा पर निर्भर करना, फसल फसल कभी अतिवृष्टि तो कभी अनावृष्टि के से जो है उत्पादकता प्रभावित। तो इस तरह से जो है लिख सकते हैं आप लोग आराम से, कोई भी दिक्कत नहीं है। उसके बाद चलिए देख लीजिए यहाँ पर जो है संसाधन को परिभाषित कीजिए। तो यहाँ पर जो है संसाधन को परिभाषित करना है तो आराम से जो है इसको आप सभी लिख सकते हैं। जैसे देख लीजिए संसाधन का अर्थ बहुत व्यापक है, जिन जिन साधनों से जो है मानव की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है और उनका जीवन स्तर उन्नत होता है, वे सभी साधन संसाधन कहलाते हैं। आराम से ये सॉल्व कर सकते हैं, इतना लिख दीजिए काफ़ी है। सतत विकास से आप क्या समझते हैं? वायु परिवहन की जो है किन्हीं दो विशेषताओं का उल्लेख करें, तो ये सब जो है आप लोग लिख दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लीजिए, परमाणु शक्ति के लिए जो है किन खनिजों का आवश्यक होता है, तो 26 का जो है एक लाइन में आंसर लिख सकते हैं। परमाणु शक्ति के लिए जो है खनिज यूरेनियम तथा थोरियम दोनों ही खनिजों की आवश्यकता होती है। तो ये क्वेश्चन सॉल्व। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, यहाँ पर जो है सत्ताईस अट्ठाईस दो प्रश्न दिए गए हैं, इसमें भी जो है आपको एक प्रश्न लिखने हैं। मृदा संरक्षण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखना है, या जो है भारतीय अर्थव्यवस्था में परिवहन एवं संचार के महत्व का वर्णन करें, तो ये आराम से क्वेश्चन लिख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद चलिए यहाँ पर देख लेते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न। सुनामी को परिभाषित करें, उसके बाद बाढ़ को नियंत्रण करने के किन्हीं दो उपायों का उल्लेख करें, तो आराम से लिख सकते हैं। प्राकृतिक आपदाओं में संचार माध्यमों का प्रयोग की विशेषता विवेचना कीजिए, आराम से लिख सकते हैं। आग से पीड़ित व्यक्ति के लिए जो है क्या प्रथम उपचार है, तो आप लोग ये क्वेश्चन आराम से सॉल्व कर सकते हैं, कोई ज़्यादा हार्ड नहीं है, ठीक है। तो चलिए दो क्वेश्चन हम ही सॉल्व करके आपको सुना देते हैं। जैसे सुनामी को परिभाषित करना है तो सुनामी दे करके जैसे लिख सकते हैं, महासागरों के अतिरिक्त पृष्ठीय भागों में उत्पन्न कंपन को सुनामी कहते हैं। सुनामी एक प्राकृतिक आपदा है जो समुद्री तटीय क्षेत्र से मानव, जंतु, वनस्पति, ठीक है, मकान, उद्योग इत्यादि को नुकसान पहुंचाते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद जैसे आग से पीड़ित व्यक्ति के लिए जो है प्रथम उपचार क्या होता है, जो लोग जल चुके हैं उनके जले भाग पर जल्दी से ठंड पानी डालना तथा बर्फ से जो है सहलाना चाहिए। तत्पश्चात बरनोल का लेप लगाना चाहिए। अधिक जले लोगों को जो है यथाशीघ्र निकट के अस्पताल में पहुंचाना चाहिए। ऐसे कुछ करके लिख देंगे तो आप लोग को सॉल्व हो जाएगा ये भी क्वेश्चन। और इसको बढ़ाना चाहे दो चार लाइन और तो आप लोग आराम से ऐड कर सकते हैं। तो चलिए सेट टू आप लोगों ने देख लिया और कैसा लगा ये वीडियो, तो वीडियो को जो है कमेंट में लिख दीजिएगा जो कैसा लगा। और चलिए और भी सेट कोशिश करेंगे आप लोग को प्रोवाइड कराने का। तो आप लोग हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपना ख्याल रखिए, अपने परिवार का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, जय Bharat। Thanks for watching this video.